Hello friends, welcome to model school Rajgarh. दोस्तों, तमाम विसंगतियों का आरोप लगा है और इन्हीं विसंगतियों और भेदभाव के कारण शिक्षकों ने दोस्तों हाईकोर्ट की शरण लिया है और बेसिक शिक्षकों की तबादला नीति दोस्तों हाईकोर्ट की चौखट पर पहुँच गई है। आते हैं दोस्तों, देखते हैं वे कौन-कौन से आधार हैं, वे कौन-कौन से बिंदु हैं, वे कौन-कौन से आरोप हैं जिसके आधार पे बेसिक शिक्षकों की स्थानांतरण नीति दोस्तों हाई कोर्ट की शरण में चली गई है। बेसिक शिक्षकों की स्थानांतरण नीति को कोर्ट में दी गई चुनौती, अंतरजनपदीय तबादला नीति तैयार करने में भेदभाव का लगाया गया आरोप। तो दोस्तों ये कौन सा भेदभाव है, क्यों लगाया गया, आते हैं अमर उजाला ब्यूरो के प्रयागराज की इस न्यूज़ को कवर करते हैं। बेसिक शिक्षकों के अंतर जनपदीय तबादले के लिए 2 दिसंबर 2019 को घोषित स्थानांतरण नीति को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है। नई स्थानांतरण नीति में आकांक्षी जिलों, प्रदेश के आठ पिछले पिछड़े जिले के लिए अलग प्रावधान करने पर याचिका में विरोध किया गया है। दोस्तों आठ आकांक्षी जिले हैं, पिछड़े जिले हैं, इनके लिए सरकार ने अलग से व्यवस्था दे रखी थी। सरकार ने ये कहा था कि जितने शिक्षक इन जिलों से बाहर अन्यत्र जिलों में जाएँगे उतने ही शिक्षकों का तबादला होगा। ये दोस्तों बात थी कि जितने शिक्षक जाएँगे उतने ही शिक्षक इन जनपदों में आएँगे। यही सरकार ने दोस्तों इसके लिए नीति बनाई थी। अब इसी नीति पे को कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। अलग प्रावधान करने पर याचिका में विरोध किया गया है। कहा गया है कि बेसिक शिक्षकों के लिए नीति घोषित करते समय राज्य सरकार की 2018 की स्थानांतरण नीति का पालन नहीं किया गया है। सदानंद मिश्र और अन्य की याचिका पर न्यायमूर्ति डॉक्टर योगेंद्र कुमार श्रीवास्तव ने प्रदेश सरकार और बेसिक शिक्षा विभाग से जानकारी मांगी है। याची के अधिवक्ता सीमांत सिंह का कहना था कि प्रदेश सरकार ने बेसिक शिक्षा के लिए 2 दिसंबर 2019 को जारी स्थानांतरण नीति की धारा टू अपान थर्टीन में प्रावधान किया कि आठ आकांक्षी जिलों में उतने ही शिक्षकों का अंतर्जनपदीय स्थानांतरण किया जाएगा जितने शिक्षक वहां से स्थानांतरण पर बाहर जाएंगे। उसमें सुरक्षा बलों, पैरामिलिट्री फोर्स और आर्मी के परिवार वालों को छूट दी गई। याची के अधिवक्ता का कहना है कि राज्य सरकार ने 29 मार्च 2018 को सभी विभागों के लिए स्थानांतरण नीति जारी की थी।
इसमें आकांक्षी जिलों चित्रकूट, चंदौली, सोनभद्र, फतेहपुर, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती और बहराइच के लिए प्रावधान किया गया है कि इन जिलों में तैनात किए गए कर्मचारियों से तैनाती के दो वर्ष बाद विकल्प लेकर स्थानांतरित किया जा सकेगा। बेसिक शिक्षा विभाग ने अंतरजनपदीय स्थानांतरण नीति में इस प्रावधान को लागू नहीं किया है। तो दोस्तों, सरकार ने अपनी एक ट्रांसफ़र पॉलिसी निकाली थी और ये राज्य सरकार की नीति थी कि 29 मार्च 2018 को ये स्थानांतरण नीति घोषित की गई थी और ये घोषित हुई थी सभी विभागों के लिए। और इसमें ये कहा गया था कि आकांक्षी जिलों चित्रकूट, चंदौली, सोनभद्र, फतेहपुर, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती और बहराइच के लिए भी प्रावधान था कि इन जिलों में तैनात किए गए कर्मचारियों से तैनाती के दो वर्ष बाद ही विकल्प लेकर स्थानांतरित किया जा सकेगा। लेकिन बेसिक शिक्षा विभाग ने अपनी एक अलग से नीति बनाई और इस जो ट्रांसफ़र पॉलिसी है 2018 का, उसका उल्लंघन किया है। इसी प्रकार से राजकीय इंटर कॉलेजों के लिए प्रावधान है कि नए नियुक्त शिक्षकों के आने पर पहले से तैनात शिक्षकों का स्थानांतरण किया जा सकेगा। अधिवक्ता का कहना था कि अकेले सोनभद्र जिले में अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती में करीब एक हजार एक सौ नई नियुक्तियाँ हुई हैं। राज्य सरकार की 2018 की नीति के मुताबिक इन जिलों में पहले से तैनात अध्यापकों का अंतर्जनपदीय तबादला किया जा सके, सकता है। यह भी कहा गया कि लेखपालों का भी आकांक्षी जिलों में इसी आधार पर तबादला किया गया है। सभी विभागों के लिए एक समान नीति लागू होनी चाहिए। कोर्ट ने प्रकरण को विचार, विचारणीय मानते हुए 20 जनवरी तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। तो दोस्तों, यहाँ पे ये मानना है कि उत्तर प्रदेश के जो भी सारे डिपार्टमेंट्स हैं, सब पे एक पॉलिसी होनी चाहिए, समान कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए। सरकार अगर तबादला नीति जारी करती है तो 2018 में जो तबादला नीति जारी की गई थी वो सभी कर्मचारियों को दृष्टिगत रखते हुए की गई थी। लेकिन बेसिक शिक्षा परिषद ने, बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन जो परिषदीय प्राथमिक विद्यालय हैं, इनकी स्थानांतरण या तबादले की जब पॉलिसी जारी हुई तो उस जो तबादला नीति है 2018 का, उसका अनुपालन इस विभाग ने नहीं किया। लिहाजा लोग कोर्ट की शरण जाने को विवश हुए। अब यहाँ पे एक और ग्राउंड पे कोर्ट हुआ है और वो ग्राउंड दोस्तों ये है कि दोबारा आवेदन नहीं करने के प्रावधान को भी चुनौती दे दी गई है। बेसिक शिक्षकों के लिए जारी 2 दिसंबर की स्थानांतरण नीति के प्रावधान टू अपान सिक्सटीन को भी कोर्ट में चुनौती दी गई है। इसमें कहा गया है कि जो शिक्षक एक बार अंतर्जनपदीय तबादले का लाभ ले चुके हैं वह दोबारा ऑनलाइन आवेदन नहीं कर सकेंगे।
कहा गया है कि अध्यापकों की सेवा नियमावली, दोस्तों बेसिक शिक्षक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। इससे शिक्षक कभी अपने गृह जनपद में तैनाती नहीं ले सकेंगे, क्योंकि पूर्व में तमाम ऐसे शिक्षकों ने अंतर जनपदीय तबादला स्वीकार कर लिया था जिनका स्थानांतरण गृह नगर में नहीं किया गया था। कोर्ट ने इस मामले में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। तो दोस्तों आपने देखा कि इन तमाम भेदभाव और विसंगतियों के कारण हाई कोर्ट के शरण में यह तबादला नीति चली गई है। अब हाई कोर्ट जैसा गाइड करेगी, सारे पक्षों का सरकार का पहले इनपुट लेगी और उस इनपुट के आधार पे जो तर्कसंगत निर्णय लेगी दोस्तों वही तबादला नीति होगी और उसी तबादला नीति में जो मॉडिफिकेशन होगा, जो सुधार होगा, उसी के हिसाब से तबादले होंगे। खैर अभी थोड़े समय के लिए इस तबादला नीति पे दोस्तों विराम लग गया है। तो दोस्तों ये वीडियो, ये कंटेंट, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक भाई बहनों के पास शेयर करना। लेकिन अगर आप मॉडल स्कूल राजगढ़ के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.